चलो मित्रों, आज पहले हम जानते हैं ओम की उत्पति और उसका महतों ओम जिसे हैं ओम भी लिखा जाता है भारतिय धर्म में जैसे हिंदु धर्म, बहुत धर्म, जैन धर्मे में एक पवित्र ध्वनी और आध्यात्मिक का प्रति ओम है इसे मूल ध्वनी के रुप में माना जाता है जिससे ब्रह्मांड की रचना हुई और समुत्र से उत्पन होने वाली लहरों में ये ओम का ध्वनी उत्पन हुआ और ब्रह्मांड की रचना हुई हिंदु दर्म में ओम को परमवास्तिक विक्ता या चेतना या ब्रह्म का सार माना जाता है। ओमकार जाप करने से हमारी मानसिक स्वस्टता और एकदग्रता निर्वान होती है। तनाव और चिंता दूर हो जाती है। भावनात्मक्स तरपेर हम हमारी भावना को संतुलित कर सकते हैं और यह कल्या और सकारात्मक्स की भावना वो को बढ़ावा देता है सारी रिक स्वस्थ हमें मजबूत बनाता है आध्यात्मिक हमारा विकास भी होता है और चक्रों को भी संतुलित करता है ध्यान में हमें लग नमश्यवाय का जाब करते हैं ओम नमश्यवाय हमारे मंदर की सिस्टम को सुद्ध करता है और ध्यान में बनाने में मदद करता है सद्गुरू बता रहे हैं कि इस मंतर का उचारन करने से और क्या महत्व है वह साथ ही समझा जाए सकता है कि ओम नमश्वाय की तरह नहीं बलकि ओम नमश्वाय की तरह उसे उच्चारित करना चाहिए ओम नमश्वाय का ये मूल मंत्र है जो हमारे सरीर का सुद्धी करण करता है और साथ ही अपने ध्यान की अवस्ता में ले जाने में मद के ब्रंभचारियों द्वारा बनाए गया यह ओम नमस्य वाय मंत्र वहराग्या इस मंध्ड कर शुक्रमी का अभ्यास विभिन आयां में किया जासकता है इन्हें पंचाक्षरभ भी कहा गया है इसमें 5 मंद्ड्र है यह पंचाक्षर प्रकूती में प्रतिक है और सरीर के पाँच मुख्य केंद्रों के भी प्रतिक है इन पंचाक्षरों में इस पाँच केंद्रों को जागृत किया जा सकता है और यही पूरे तंत्र को यानि हमारे सिस्टम के सुद्धी करण के लिए बहुत सर्क्ति शाली माध्यम है चलो इस मंत्र का अर्थ जानते हैं ओं यह ब्रह्मान का मूल ध्वनी और ब्रह्मान यह उर्जय का प्रतिक है इसे शांती शक्ती और सुरुजन की ध्वनी भी माना जाता है नम इसका अर्थ है नमसकार या नमन करना जो शृद्धा और समर्पन को दर्शाता है शिवाय शीव का आर्थ है मंगलकारी या कल्यानकारी यह भगवान शीव को समदर्भित करता है जो विनाशक और सुरुष्टि के पुनर निर्मान करता है व्रिश्टूत विश्लशन करते के ओम का ध्वनी त्रीमूर्ति ब्रह्मा विश्णु महिस्ट का भी प्रतिक है यह सुरुजन पालत और विनाश का प्रतिक है ओम मत्र का उच्चारण करते समय जो कमपन उत्पन होता है वह आध्यात्मिक उन्नति में सहायक होता है नम यह समर्पन और विनम्रता का प्रतिक है जब हम नम कहते हैं तो हम अपने अहंकार का त्याग करते और इश्वर के शरण में जाते हैं सुरुजन के लिए होता है वे आदी योगी है और समस्त ज्ञान के स्तोत्र है आध्यात्मिक महत्वन जानते हैं तो यह मंत्र से साधक को शांती और संतुलित प्रदान करता है आंत्रिक शुद्धी और मन की स्थिर्टाक में सहायक होता है यह मंत्र नकारात्मक को दूर करके स प्रकार अत्म कुर्जा निर्वान करते हैं इस मंत्र का जाप करने से व्यक्ति को आत्मा को शांती मिलती है और मन में स्तिर्था आती है जब कि विधी जानते हैं इस मंत्र का जब सुबह के श्वमय विशेश कर ब्रह्म मुरत में करना अत्यंत लाबदाई माना जाता है जब करते समय एक अगरता और पूर्ण स्रद्धा के साथ भगवान शीव का ध्यान करना चाहिए माला का अपयोग करके हम 108 मंत्र का जाब कर सकते हैं इस प्रकार हम जानते हैं कि ओम नमश्यवाय मंत्र केवल एक साधारन ध्वनी है बलकि इसका गहरा आध्यात्मिक और वैग्नानिक अर्थ भी छुपा है यह मंत्र भगवान शीव के आराधना के साथ आत्मा के शुद्धी और मानसिक सानती का माध्यम है इसका नियमित चाप करने से व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन ला सकता है और आध्यात्मिक उन्ने तिकियर के वह अपने जीवन में अग्रशर बनता है मित्रो अगर आपको आप यह जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक कीजेगा शेर कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ इसे साचा कीजेगा धन्यवाद ओम नमस्षिवाई और कोमेंट में ओम नमस्षिवाई जरूर लिखिएगा धन्यवाद